Hello friends, Supriya kitchen TV पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज का रेसिपीज़ देख लेते हैं। आज यहाँ पे बहुत ही हेल्दी और टेस्टी सा रेसिपी बनाने जा रहे हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे दो टमाटर को बारीक सा कट कर लिया हुआ है, दो मीडियम साइज़ का प्याज को भी कट कर लिया हुआ है बारीक सा। तो इन दोनों का इस्तेमाल करके आज यहाँ पे सुबह के नाश्ते के लिए या फिर लंच के लिए या डिनर के लिए आप इसे कभी भी बना सकते हैं। तो चलिए बना लेने की तैयारी कर देते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे गैस पर एक पैन चढ़ा हुआ है, उसमें मैंने यहाँ पे एक हाफ टी स्पून जितना जीरा, एक हाफ टी स्पून जितना जो है सफ़ेद तिल डाला हुआ है और यहाँ पे बारीक कटा हुआ हरी मिर्च और यहाँ पे जो प्याज को हमने कट करके लिया था एक कटोरी में, तो उसे प्याज को भी हम इसमें अंदर डाल देते हैं और अच्छी तरीके से इसे हम मिला देते हैं। देखिए तेल में अच्छी तरीके से इसे पकाना होगा। प्याज को अच्छी तरीके से पकाने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देती हूँ ऊपर से। अगर आप पहले से ही डालोगे तो कड़ी पत्ता जो है जल सकता है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे बाद में डाल रही हूँ। और प्याज को अच्छा सा इसका कलर चेंज होने तक भुनना होगा। गैस फ्लेम को मीडियम फ्लेम पे रखें, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना रखें। और उसके बाद प्याज हल्का सा पक जाने के बाद जो टमाटर हमने लिया था तो टमाटर को भी डाल देते हैं। और टमाटर डालने के बाद अच्छे तरीके से इसे मिला लीजिए। एकदम सारे चीज़ जो है सॉफ्ट हो जाना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे जल्दी से पकने के लिए नमक डाल देती हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नमक डालने के बाद इसे अच्छे तरीके से मिला लीजिए। नमक डालने से ये जल्दी से पक जाते हैं टमाटर वगैरह। तो टमाटर अच्छे से पक जाने के बाद तो मैंने यहाँ पे कस्तूरी मेथी लिया हुआ है एक टीस्पून जितना। तो कस्तूरी मेथी का फ्लेवर इसमें बहुत ही बढ़िया आता है, तो इसलिए लिया हुआ है। एक चौथाई टीस्पून जितना जो है हल्दी पाउडर और एक टीस्पून जितना जो है भुना हुआ जीरा पाउडर और यहाँ पे गरम मसाला पाउडर भी ऐड कर देते हैं। और उसके बाद एक जो खाने का चम्मच होता है उस चम्मच के मेजरमेंट के मैं यहाँ पे एक चम्मच करीब कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देती हूँ और अच्छे तरीके से मिला लेती हूँ। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे तो थोड़ा सा तीखा कम ही डालें। सभी मसालों को अच्छे से मिलाने के बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच के करीब चीनी लिया हुआ है। चीनी डालने से आपका टेस्ट भी बढ़िया आता है और टेस्ट का बैलेंस भी हो जाता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे चीनी डाला हुआ है। चीनी डालने के बाद फिर से इसे मिला लीजिए। तो आप देख सकते हैं सारा मसाला जो अच्छी तरीके से पक चुका है। तो इसे हम यहाँ पे ठंडा होने के लिए ऐसे ही रख देते थोड़ा सा पकने के लिए। तो देखिए ये बढ़िया तरीके से पक चुका है और तेल भी कितनी बढ़िया तरीके से छूट रहा है, आप पैन में से देख सकते हैं। और उसके बाद ऊपर से हम थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देते हैं। धनिया पत्ता डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लीजिए। बहुत ही मज़ेदार और सिंपल सा चटपटा सा रेसिपी ब्रेकफास्ट है। आप इसे सुबह के नाश्ते में क्या बनाना है सोच रहे हैं या फिर लंच में क्या बनाना है सोच रहे हैं या डिनर में क्या बनाना है सोच रहे हैं, तो आप ये आसानी से बना सकते हैं प्याज और टमाटर का। तो इसे आप गैस को ऑफ कर देते हैं और इसे हम ठंडे होने देते हैं। देखिए ये बढ़िया तरीके से ठंडा होने के बाद ही आपको इसको यूज़ करना है, पूरी तरीके से ठंडा हो जाना चाहिए। तो इसे मैं यहाँ पे ठंडा होने के लिए रख देती हूँ। और यहाँ पे ठंडा हो जाने के बाद मैंने यहाँ पे एक कप जितना जो है गेहूं का आटा लिया हुआ है, तो इस आटे को मैं यहाँ पे इस पैन में ही डाल देती हूँ। और उसके बाद एक चौथाई कप जितना जो है बेसन लिया हुआ है। बेसन ऑप्शनल है, चाहे तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। बेसन डालने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे बेसन लिया हुआ है। बेसन डालने के बाद सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लीजिए।
मिलाने के बाद पानी की ज़रूरत लगे तो ही यूज़ कीजिएगा। देखिए थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसे अच्छे तरीके से डो जैसा बनाना है। यहाँ पे ज़्यादा मसाला भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा आटा भी नहीं बनना चाहिए, दोनों बराबर मात्रा में होना चाहिए। तो यहाँ पे परफेक्ट तरीके का आटा जो है बन के रेडी हो चुका है। डो देख सकते हैं, थोड़ा सा हाथ को तेल लगा लीजिए और इसे अच्छी तरीके से मसलना होगा। एकदम स्मूथ सा डो जैसा बनाना है आपको। देखिए कितना सिंपल तरीके से इस तरीके से आप पराठा बना सकते हैं। तो इसे ढककर पाँच मिनट के लिए मैं यहाँ पे साइड में रख देती हूँ ताकि ये बढ़िया तरीके से सेट हो सके। तो यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं, तो चलिए चेक कर देते हैं। हमारा डो जो है परफेक्ट सेट हो चुका है। थोड़ा सा हाथ को तेल लगा लीजिए और इसे अच्छे तरीके से मसल लीजिए फिर से। तो देखिए बढ़िया तरीके से डो भी बढ़िया रेडी हो चुका है। थोड़ा सा एक छोटा सा लोई ले लेते हैं। देखिए इस तरीके का पेड़ा जैसा लेना होगा। देखिए आप जितना आप रोटी बनाते हैं उतना ले सकते हैं या फिर उससे छोटा भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियम जैसा लिया हुआ है। थोड़ा सा इसके ऊपर हम सूखा आटा लगा लेते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे सूखा आटा लगाने के बाद इसे दोनों ओर से लगा लीजिए इस तरीके से। और बेलन से हल्के हाथ से आपको जैसे पराठे बेलते हैं, रोटी बेलते हैं, उसी तरीके से आपको बेलना है। ज़्यादा ज़ोर नहीं डालना है आपको, हल्के हाथ से बेलना है। देखिए इस तरीके से। तो देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से बेल लिया हुआ है थोड़ा सा बड़ा सा, और उसके बाद मैंने यहाँ पे इसके ऊपर तेल लगा लेती हूँ। देखिए तेल या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तेल लगाने के बाद इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे, थोड़ा सा उंगलियों से प्रेस करेंगे, फिर से इसके ऊपर हम तेल लगाएंगे। तेल लगाने के बाद फिर से इसे हम फोल्ड करेंगे। तो देखिए आप इसे ट्रायंगल शेप में या स्क्वायर शेप में, किसी भी शेप में आप इसे बना सकते हैं। देखिए इस तरह से टैप कर दीजिए ताकि अच्छे तरीके से लेस जो एक दूसरे को चिपके। और उसके बाद थोड़ा सा सूखा आटा लेकर इसे दोनों ओर से लगा लीजिए, फिर से इसे हम बेलेंगे। तो मैं यहाँ पे इसे ट्रायंगल शेप में बना रही हूँ। बच्चों को थोड़ा सा अलग अलग तरीके के बना को खिलाएंगे तो उनको भी अच्छा लगेगा और आपको भी अच्छा लगेगा। थोड़ा सा डिफरेंट स्टाइल या फिर डिफरेंट वेराइटीज़ में आप बना के खिलाएंगे तो वो बाहर का खाना खाना भूल ही जाएंगे। तो आप घर पे ही ऐसे मज़ेदार रेसिपी बना के खिलाइए। देखिए ज़्यादा कुछ नहीं लगेगा, सिर्फ गेहूं का आटा और बेसन और यहाँ पे थोड़ा सा प्याज और टमाटर से ही, घर के चीज़ों से ही आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे एक ट्रायंगल शेप में बनाया हुआ है और एक जो है स्क्वायर शेप में बना रही हूँ। देखिए इस तरह से आप स्क्वायर शेप में बना सकते हैं। थोड़ा सा इसे आप तेल लगाएंगे तो क्या होगा, तो इसके लेयर्स जो है बढ़िया तरीके से निकल भी आएंगे। तो इसलिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा तेल लगा रही हूँ। तो देखिए थोड़ा सा इसे हम प्रेस करेंगे और उसके बाद इसे हल्के हाथ से फिर से बेलना होगा। जैसे आप ट्रायंगल शेप में बेला था इसे हम यहाँ पे स्क्वायर शेप में बेलना होगा। देखिए थोड़ा सा सूखा आटा लगाना ज़रूरी है, नहीं तो ये नीचे चिपक सकता है। आप चाहे तो जो पोड़ी बनाते हैं उसके उस कागज़ पे भी आप इसे बना सकते हैं तेल लगाकर, मगर तेल उतना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता, इसलिए मैं यहाँ पे सूखा आटा लगाकर बना रही हूँ। तो देखिए स्क्वायर शेप में भी बन के रेडी हो चुका है। तो चलिए इन दोनों को हम सेक लेते हैं। मैंने यहाँ पे सारे पराठा जो है बना लिया हुआ है। तो मैं यहाँ पे ऑलरेडी गैस पर एक पैन रखा हुआ है, तेल अच्छे से लगा लेती हूँ। पैन भी बढ़िया तरीके से गर्म हो चुका है। गैस फ्लेम को मीडियम फ्लेम पे कर देती हूँ। पराठे को इसके ऊपर डाल देती हूँ और इसे दोनों ओर से अच्छी तरीके से सेकना होगा। हल्का सा नीचे का सेक जाने के बाद ऊपर से थोड़ा सा हम तेल लगाएंगे ताकि दोनों ओर से बढ़िया तरीके से पक जाए। देखिए कितनी अच्छे तरीके से फूल रहा है ना। अगर आपको थोड़ा सा क्रिस्पी खस्ता चाहिए तो थोड़ी देर आप इसे ऐसे ही सेकते रहना होगा। बढ़िया तरीके का आपका ये खस्ता बन के रेडी हो जाएगा, खस्ता पराठा क्रिस्पी भी। देखिए इस तरह से आपको किनारों को प्रेस करते हुए सेकना होगा ताकि ये बढ़िया तरीके से सेक सके। अगर आप इसे अच्छी तरीके से सेकोगे तो ये बढ़िया तरीके से बन के रेडी हो जाएगा और इसके लेयर्स भी निकलेंगे। तो चलिए पराठे को बढ़िया तरीके से बना लिया हुआ, आप देख सकते हैं खस्ता भी बना हुआ है। तो दूसरा पराठा भी बिल्कुल इसी तरीके से हम सेकना होगा। तो मैं यहाँ पे दूसरा पराठा भी डाल देती हूँ। देखिए स्क्वेयर शेप वाला, आप चाहे तो नॉर्मली राउंड शेप में ही बना सकते हैं। बच्चों को थोड़ा सा डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप बना के खिलाओगे तो उनको अच्छा लगता है मज़ेदार रेसिपी खाने में, नए तरीके के डिज़ाइन के रोटी वगैरह खाने का। तो देखिए आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में भी बना के दे सकते हैं या फिर आपके हस्बैंड के टिफ़िन में भी दे सकते हैं। तो चलिए पराठा दोनों तो मैं यहाँ पे सेक रही हूँ। तो देख सकते हैं आप ऊपर से थोड़ा सा हम तेल लगाएंगे, दोनों ओर से अच्छे तरीके से सेकना होगा इसका कलर चेंज होने तक। देखिए कितना बढ़िया तरीके से हल्का सा कलर भी चेंज हो चुका है। तो चलिए पराठे को मैं यहाँ पे निकाल देती हूँ। तो अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व कर देते हैं। तो मैं यहाँ पे हरी मिर्ची और दही के साथ सर्व कर रही हूँ। आप चाहे तो हरी चटनी या लाल चटनी के साथ भी आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो देखिए कितना बढ़िया तरीके का हमारा सिंपल सा टेस्टी सा आटे का और टमाटर प्याज का पराठा जो है बन के रेडी हो चुका है। तो मैंने यहाँ पे स्क्वेयर शेप में, राउंड शेप में और ट्रायंगल शेप में पराठा बना हुआ है। तो चलिए अगला रेसिपी भी देख लेते हैं, उसे भी हम कैसे बनाया जाता है। तो यहाँ पे तीन अलग-अलग तरीके के सिंपल और healthy breakfast recipe बनाने जा रहे हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे तीन प्याज लिया हुआ है। आज यहाँ पे प्याज का इस्तेमाल करके बना रहे हैं, सिर्फ प्याज का ही यूज़ करना है, ज़्यादा कुछ नहीं लगेगा। कोई भी सब्जी टमाटर वगैरह यूज़ नहीं करना है आपको, सिर्फ प्याज का ही। तो मैं यहाँ पे तीन मीडियम साइज़ के छोटे प्याज लिया हुआ है। तो देखिए मैं इसे कट कर देती हूँ। यहाँ पे बारीक सा नहीं कट करना है आपको, तो इसे मैं यहाँ पे लंबे स्लाइसेस में कट कर रही हूँ। देखिए पतले पतले होने चाहिए, ज़्यादा मोटे नहीं होने चाहिए, तो ध्यान रहे पतले पतले होने चाहिए। इस तरह से मैं यहाँ पे इसे कट लगा लेती हूँ। सारे प्याज को हमें इसी तरीके से कट करना है। प्याज तो ऑलरेडी सबके घर में रहता है, तो आप इसे नॉर्मल तरीके से बना सकते हैं। तो ज़्यादा कुछ नहीं लगता है, कोई सब्जी वगैरह यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको। चलिए सारे प्याज को इसी तरीके से मैं यहाँ पे कट कर लिया हुआ है। आप देख सकते हैं इस प्याज का क्या करना है, आप सोच रहे होंगे तो पकौड़े बनाने हैं या आप सब्जी बनाना है, तो बिल्कुल भी नहीं है। तो डिफरेंट और healthy breakfast बनाने जा रहे हैं या फिर लंच के लिए या डिनर के लिए भी बना सकते हैं। तो मैं यहाँ पे गैस पर एक पैन रखा हुआ है, एक टेबल स्पून तेल गर्म होने के लिए रखा था, वन फोर्थ थ्री स्पून जितना जीरा ऐड किया हुआ है और उसके बाद यहाँ पे दो से तीन हरी मिर्ची को बारीक सा कट कर लिया था, उसे डाल दिया गया है। और थोड़ा सा कड़ी पत्ता डालने के बाद सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लीजिए। गैस फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है, नहीं तो सारे मसाले जल सकते हैं, जीरा वगैरह।
तो सब मिर्ची वगैरह पक जाने के बाद जो प्याज को हमने लिया था तो प्याज को भी डाल देते हैं और प्याज को भी अच्छे तरीके से यहाँ पे पकाना है आपको सॉफ्ट होने तक। तो मैं यहाँ पे इसे मिला लेती हूँ तेल में, मिर्ची में, जीरा में। देखिए प्याज भी बढ़िया तरीके से सॉफ्ट होना चाहिए तो इसीलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर से नमक डाल देती हूँ। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इस्तेमाल कर सकते हैं। तो नमक ऐड करने के बाद इसे फिर से मिला लीजिए। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। और कौन सा रेसिपी अच्छा लगा वो भी कमेंट करके बताना। आज यहाँ पे तीन अलग अलग डिफरेंट तरीके के पराठे बनाने जा रहे हैं। तो देखिए मैं यहाँ पे इसे प्याज भी बढ़िया तरीके से पक रहा है, आप देख सकते हैं गोल्डन ब्राउन कलर आ रहा है हल्का हल्का सा। तो हाफ टी स्पून जितना जो है हल्दी पाउडर और गरम मसाला पाउडर और उसके बाद भुना हुआ जीरा पाउडर और यहाँ पे थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देते हैं, एक टीस्पून जितना कश्मीरी पाउडर ऐड मिर्ची ऐड करने के बाद। देखिए आप चाहे तो ऑप्शनल है, डाल सकते नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं क्योंकि ऑलरेडी हमने यहाँ पे हरी मिर्च यूज़ किया हुआ है। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ज़्यादा तीखा नहीं होता है, सिर्फ इसे कलर के लिए यूज़ किया हुआ है मैंने यहाँ पे। तो सभी मसालों को अच्छी तरीके से मिला लीजिए। तो इसे मैं यहाँ पे दो मिनट के लिए लीड क्लोज करके ऐसे इसे पकने देती हूँ ताकि जो प्याज है बढ़िया तरीके से स्मूथ और सॉफ्ट हो सके। तो यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं, प्याज वगैरह बढ़िया तरीके से पक चुका है और हल्का सा स्मूथ भी हो चुका है, आप देख सकते हैं। आप इसे प्रेस करके देख सकते हैं थोड़ा सा सॉफ्ट हो चुका है। तो मैं यहाँ पे गैस फ्लेम को ऑफ कर देती हूँ और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा हो जाने के बाद मैंने यहाँ पे इसे एक बाउल में निकाल देती हूँ। तो देखिए इसे एक बाउल लीजिए या फिर कोई पतीला या फिर कोई परात भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसे बाउल में निकालने के बाद मैंने यहाँ पे एक कप जितना जो है गेहूं का आटा लिया हुआ है। तो यहाँ पे दूसरा कप भी डाल देती हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे जो घर में नॉर्मल कटोरी होता है उसी से कटोरी से मैं यहाँ पे मेजरमेंट लिया हुआ है। तो मैं यहाँ पे ढाई कटोरी जितना गेहूं का आटा यूज़ किया हुआ है। तो ढाई कटोरी आटा डालने के बाद इसमें मैंने यहाँ पे बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देती हूँ और इसे सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। पहले ड्राई मिक्स कर लीजिए इस तरीके से। ड्राई मिक्स करने के बाद इसमें हम हल्का सा नमक डाल देते हैं। नमक देखकर यूज़ करना होगा क्योंकि ऑलरेडी हमने यहाँ पे प्याज में भी नमक ऐड किया था, तो नमक देखकर यूज़ कीजिएगा। तो नमक ऐड करने के बाद फिर से इसे अच्छी तरीके से मिला लीजिए और अच्छे सा ड्राई मिक्स हो जाने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका हमें डो जैसा बनाना है। जैसे आप नॉर्मली पराठे के लिए, रोटी के लिए डो बनाते हैं ना, पूरी के लिए वगैरह, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे डो बनाना है। तो डो तो बन के रेडी हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। इसे अच्छी तरीके से मसलना होगा। देखिए थोड़ा सा चिपचिपा लग रहा है आपको, तो हमें इसे सेट होने के लिए रखना होगा ताकि ये चिपचिपा निकल जाए। तो मैं यहाँ पे इसे ढक कर ऐसे ही पाँच से छः मिनट के लिए इसे रख देती हूँ, अच्छी तो बढ़िया तरीके से सेट हो सके। तो यहाँ पे पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। देखिए आप यहाँ पे थोड़ा सा हाथ को या उंगलियों को तेल लगा लीजिए और फिर से इसे मसल लीजिए। देखिए इसका चिपचिपापन जो है निकल चुका है, आप देख सकते हैं कितना स्मूथ सा डो बना हुआ है।
आप चाहे तो गेहूँ के आटे की जगह आप मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैदा उतना सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे गेहूँ का आटा लिया हुआ है। यहाँ पे ढाई कटोरी लिया हुआ है, आप जितना चाहते हैं उतना ले सकते हैं, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपके घर में जितने लोग हैं देखकर आप यूज़ कीजिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक लोई लिया हुआ है, इस तरीके से लोई बना लेती हूँ सारे। तो आपको जितना लगता है उतना देखकर आप यहाँ पे लोई बना लीजिए। मैं यहाँ पे नॉर्मली जैसे रोटी के लिए लेते हैं ना, उतना यहाँ पे बड़ा सा लोई लिया हुआ है, आप देख सकते हैं। उसी तरीके से मैं यहाँ पे इसके लड्डू जैसे बनाकर रख रही हूँ। तो यहाँ पे सारे पेड़े जैसे मैंने यहाँ पे लड्डू बना लिया हुआ है। तो एक ले लेती हूँ और जो बाकी को जो है मैं यहाँ पे ढककर इसे साइड में रख देती हूँ। ढकना इसीलिए है कि ये सूखा ना पड़ जाए, इसीलिए सूख ना जाए, आपको ढक कर ही रखना होगा। तो उसके बाद थोड़ा सा हम सूखा आटा लगा लेते हैं दोनों ओर से। सूखा आटा लगाने के बाद हमें यहाँ पे ज़्यादा ज़ोर नहीं डालना है इसके ऊपर, बिल्कुल हल्के हाथ से आपको बेलना है, बिल्कुल हल्के हाथ से, ज़्यादा ज़ोर नहीं डालना है, नहीं तो सारा प्याज जो है बाहर आ जाता है। तो ध्यान रहे आपको यहाँ पे ज़्यादा ज़ोर नहीं डालना है। इस तरीके से मैं यहाँ पे बना लिया हुआ है पराठा। ज़्यादा मोटा भी नहीं होना चाहिए, ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए, मीडियम जैसा होना चाहिए, जैसे नॉर्मली रोटी वगैरह होता है उसी तरीके से। तो जो बाकी के बचे हुए लोई है मैं उसी तरीके से एक एक करके पराठा जो है बना लेती हूँ। ना आलू के पराठे आप खा के बोर हो रहे हो या फिर मूली के पराठे या फिर गोभी के पराठे, तो आप ऐसे सिंपल तरीके से प्याज टमाटर का इस्तेमाल करके आप पराठे वगैरह बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से और जल्दी से बन जाते हैं। ना आलू उबालने की ज़रूरत है, ना स्टफिंग करने की ज़रूरत है, उसे ऐसे ही आप बना सकते हैं। तो चलिए सारे पराठे को सेक लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे लगभग सारे पराठे बना लिया हुआ है। तो मैं यहाँ पे तवा गर्म होने के लिए रखा था। तवा अच्छे तरीके से गर्म हो जाने के बाद पराठे को डाल दीजिए। पराठा हल्का सा सेक जाने के बाद ऊपर से हम तेल या घी लगा लेते हैं। तो देखिए चारों ओर से अच्छे तरीके से लगा लीजिए इसे। लगाने के बाद इसे हम हल्के से पलट देते हैं ताकि दोनों ओर से बढ़िया तरीके से सेक सके। देखिए धीरे से अच्छे से पलट लीजिए, बहुत ही स्मूथ होते हैं, जल्दी से टूट सकते हैं, तो धीरे से देखकर पलटना होगा आपको। देखिए फिर से मैं यहाँ पे इसके ऊपर इस साइड भी तेल लगा लेती हूँ। देखिए साइड में ऐसे प्रेस करते हुए आपको लगाना है ताकि साइड में भी बढ़िया तरीके से सेक सके। देखिए इस तरह से प्रेस करते हुए आपको सेकना है। बहुत ही इजी और झटपट आपकी breakfast recipe बन के रेडी हो जाएगा। देखिए घर में सब्जियाँ वगैरह नहीं है तो क्या बनाना है खाने में या नाश्ते में, तो आप सोच रहे हैं, चिंता कर रहे हैं, तो आप यह आसानी से, प्याज तो घर में अवेलेबल रहता ही है, गेहूँ का आटा भी रहता है, आप दोनों का इस्तेमाल करके इस तरीके का मज़ेदार नाश्ता, लंच या डिनर बना सकते हैं। तो चलिए पराठा मैंने यहाँ पे सेक लिया हुआ है और जो बाकी के बचे हुए उन्हें भी बिल्कुल इसी तरीके से हम सेक लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे सारे पराठे बना लिया हुआ है। तो आज मैं यहाँ पे चटनी बनाई थी, तो चटनी के साथ सर्व कर रही हूँ।
जो नॉर्मली चटनी आप डोसा के लिए, इडली के लिए बनाते हैं ना, उस चटनी के साथ बढ़िया कॉम्बिनेशन ये। आप चाहे तो इसे ऐसे ही खा सकते हैं, ऐसे ही बहुत ही चटपटी और मज़ेदार बना हुआ है, ताकि इसे सारी चीज़ें इसमें ऑलरेडी मिलाया हुआ है, आप इसे ऐसे ही खा सकते हैं। तो चटनी बनाया है तो चटनी के साथ सर्व करना ज़रूरी है। तो चलिए इसे हम टेस्ट भी कर लेते हैं। आप चाहे तो इसे दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो फ़िलहाल तो मैं यहाँ पे इसी इसी के साथ टेस्ट कर देती हूँ। बहुत ही बढ़िया और यमी लग रहा है। वाह, कितना यमी और चटपटा और मज़ेदार है। I hope आप सभी को पसंद आए तो घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए अगला Video और आखिरी Video भी देख लेते हैं, उसे भी कैसे बनाया जाता है। तो यहाँ पे चार टमाटर लिया हुआ है और चार प्याज लिया हुआ है, दो छोटे लिया हुआ है, दो मीडियम साइज़ के लिया हुआ है। इन चारों को अच्छी तरीके से हम कट कर देते हैं दोनों को। तो मैंने यहाँ पे एक प्लेट ले लेती हूँ। पहले टमाटर को बारीक सा कट करना होगा आपको। हमारे घर में तो लगातार ब्रेकफास्ट के लिए लंच में इसी तरीके से पराठे बनाते हैं, सबको यही पसंद आता है। तो रोज़ाना मेरे घर में हफ्ते में तीन से या चार बार यही बनता है हमारे घर में। बहुत ही सिंपल और झटपट भी है, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। आप मेहमानों के लिए भी आप इसे बना सकते हैं इस तरीके के। तो देखिए इस तरह से हमें टमाटर और प्याज को दोनों को कट कर लिया हुआ है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो चलिए इन दोनों का क्या करना है वो भी देख लेते हैं, उसे भी बहुत ही आसान है बनाना। तो मैं यहाँ पे गैस पर एक पैन चढ़ा हुआ है, दो एक टेबलस्पून तेल गर्म होने के लिए रखा था। तेल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद एक हाफ टी स्पून जितना जीरा ऐड करेंगे और उसके बाद जो प्याज लिया था प्याज को भी डाल देते हैं इसके अंदर। प्याज डालने के बाद इसे अच्छे से मिला लेते हैं। प्याज को अच्छी तरीके से पकाना है आपको यहाँ पे। तो प्याज को डालने के बाद इसे मिला लीजिए। गैस फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी ना रखिए। सारा प्रोसेस आपको मीडियम फ्लेम पे रख कर ही करना है। तो देखिए प्याज भी हल्का सा पक रहा है, आप देख सकते हैं। उसके बाद जो टमाटर लिया था तो टमाटर को भी डाल देते हैं। टमाटर डालने के बाद फिर से इसे मिला लीजिए। देखिए कितना सिंपल और टेस्टी और चटपटा और मज़ेदार है ना। इजी तरीके का ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर आप बना सकते हैं। बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं या फिर आपके हस्बैंड के टिफ़िन में दे सकते हैं ऑफिस के लिए, या फिर आप कहीं पे बाहर घूमने के लिए जा रहे हैं तो आप घूमने के लिए खाने में कुछ ले जाना चाहते हैं तो आप यह लेके जा सकते हैं बनाकर। और उसके बाद मैंने यहाँ पे गरम मसाला, हल्दी पाउडर और यहाँ पे धनिया पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, मैंने यहाँ पे दो टीस्पून जितना कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर यूज़ किया हुआ है। और उसके बाद यहाँ पे नमक ऐड कर देते हैं एक चम्मच के करीब, जो खाने वाला चम्मच होता है उस चम्मच से नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। सारे मसालों को टमाटर और प्याज में मिला लीजिए और अच्छी तरीके से यहाँ पे मसालों को भी पकाना है आपको। तो देखिए टमाटर भी अच्छी तरीके से पक रहा है। देखिए हल्का सा तेल भी छूट रहा है पैन में, आप देख सकते हैं। देखिए टमाटर भी हल्का सा सॉफ्ट हो रहा है। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच के करीब या एक टीस्पून के करीब आप यहाँ पे कस्तूरी मेथी ऐड कर देते हैं। इसका टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है कस्तूरी मेथी का। देखिए इस तरह से आपको कस्तूरी मेथी को भी टमाटर में मिला लीजिए। देखिए टमाटर हल्का सा सॉफ्ट हो रहा है प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं। और मैंने यहाँ पे एक हाफ टी स्पून जितना जो है अजवाइन लिया हुआ है, इसे भी हम इसके अंदर डाल देते हैं।
अजवाइन का भी टेस्ट इसमें बहुत ही बढ़िया आता है और इसका स्मेल तो बहुत ही मज़ेदार होता है। तो अजवाइन डालने के बाद फिर से इसे मिला लिया हुआ है और मिलाने के बाद गैस फ्लेम को ऑफ़ कर देते हैं। ऑफ़ करने के बाद देखिए इसे हमें यहाँ पे ठंडा होने के लिए रखना होगा पूरी तरीके से। ठंडा हो जाने के बाद ही हमें इसे यूज़ करना है। तो गैस फ्लेम ऑफ़ है, इसी के ऊपर रख देती हूँ और उसके बाद एक कप जितना जो है गेहूँ का आटा लिया हुआ है तो उसे डाल देते हैं और एक चौथाई कप जितना बेसन लिया हुआ है उसे भी हम इसके अंदर ऐड कर देते हैं। देखिए गैस फ्लेम ऑफ़ है, आप सोच रहे होंगे गैस ऑन है तो बिल्कुल भी नहीं, गैस फ्लेम ऑफ़ है। तो इसे हम आटे को इस मसालों में मिला लेते हैं। मैं यहाँ पे एक बाउल में निकाल दिया हुआ है। देखिए यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको, ज़्यादा मसाला नहीं होना चाहिए, ना ज़्यादा आटा बढ़ना चाहिए, दोनों बराबर क्वांटिटी में होना चाहिए, तभी आपका ये ब्रेकफास्ट और पराठा जो है बहुत ही बढ़िया और चटपटा बन के रेडी हो जाता है। अगर आपको यहाँ पे पानी की ज़रूरत लगे तो ही यूज़ कीजिएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा सूखा सूखा लग रहा है तो मैं यहाँ पे दो टेबल स्पून जितना पानी ऐड कर देती हूँ। देखिए इस तरह से पानी डालने के बाद फिर से इसे डो जैसा बनाना है आपको। देखिए बढ़िया तरीके से डो सेट हो जाना चाहिए। तो आप देख सकते हैं डो हमारा बन के रेडी हो चुका है। थोड़ा सा चिपचिपा लग रहा है, आप देख सकते हैं। तो इसे हमें यहाँ पे इसी तरह से मसलना होगा। आप इसे जितनी अच्छे तरीके से मसलोगे उतना ही आपका बढ़िया तरीके का पराठा जो है बन के रेडी हो जाता है। देखिए मैंने यहाँ पे इस तरह से नीचे लेकर इसे मसल लिया हुआ है और उसके बाद इसे हमें यहाँ पे एक छोटा सा या मीडियम साइज़ का लोई ले लेते हैं। देखिए इस तरह से लोई लेने के बाद इसे अच्छी तरीके से राउंड कर दीजिए राउंड शेप में। और देखिए इस तरह से हमें बनाने होंगे सारे। तो चलिए अब हम पराठे को बेल देते हैं। तो इस तरह से हमें हल्का सा टैप करने के बाद सूखा आटा लगा लेती हूँ दोनों ओर से। सूखा आटा लगाने के बाद थोड़ा सा बड़ा ही ले लीजिए आपको, यहाँ पे छोटा नहीं लेना है आपको, थोड़ा सा बड़ा ही लोई ले लीजिए। और उसके बाद इस तरह से हम बेलेंगे राउंड शेप में। बेलने के बाद आप पिज़्ज़ा कटर लीजिए या फिर चाकू लीजिए। तो इसे हमें यहाँ पे कट करना होगा। देखिए इस तरह से मैं यहाँ पे ट्रायंगल शेप में इसे कट कर देती हूँ। देखिए इस तरह से मैं यहाँ पे हल्के से धीरे से ट्रायंगल शेप में लग, कट करने के बाद कितना बढ़िया लगता है ना आप इसे बच्चों को ट्रायंगल शेप में, राउंड शेप में या स्क्वायर शेप में या फिर कोई भी शेप में आप इसे इस तरीके से पराठे बच्चों को बना के खिलाएंगे या फिर उनके टिफ़िन में देंगे तो सारा टिफ़िन खाली करके ही आएंगे, ताकि बच्चों के सब मज़ेदार चीज़ खाने में बहुत ही पसंद आता है। तो इसे मैं यहाँ पे एक प्लेट में निकाल देती हूँ, जो बाकी का बचा हुआ है उसे भी बिल्कुल इसी तरीके से बना लेती हूँ। एक मैं यहाँ पे बड़ा सा लोई लिया हुआ है। एक एक इस तरह से बनाने अच्छा है, आप सारे एक साथ ही बना सकते हैं। देखिए इस तरह से बड़ा सा एक पराठा बेल लीजिए और उसके बाद यहाँ पे छोटे छोटे से ट्रायंगल शेप में आप कट कर सकते हैं। देखिए इस तरह से मैं यहाँ पे इसे कट लगा लेती हूँ।
छोटे छोटे भी बना सकते हैं या फिर मैंने पहले बताया था वैसे भी आप बना सकते हैं। देखिए इस तरह से आप कट लगाने के बाद ढेर सारे आपके पराठा जो है ट्रायंगल शेप में बन के रेडी हो जाते हैं। आप देख सकते हैं कितने छोटे और मिनी साइज़ आप बना सकते हैं ना। तो मैं यहाँ पे इसे सारे पराठे को जो है एक प्लेट में निकाल देती हूँ और इसे सेक लेती हूँ। धीरे धीरे से निकालना है, बहुत ही मोटा नहीं बनाना है आपको, ना ज़्यादा पतला बनाना है। तो इन पराठों को मैं यहाँ पे पहले सेक लेती हूँ, नहीं तो ये सूख जाते हैं। तो हमें यहाँ पे सेकना होगा। तो मैं यहाँ पे गैस पर एक पैन चढ़ा हुआ है या फिर आप कोई भी नॉर्मल तवा ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे जो डोसा बनाता है वही तवा लिया हुआ है। थोड़ा सा हम तेल लगा लेते हैं, आप चाहे तो बटर या घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इस तरह से एक एक करके भी सेक सकते हैं या फिर दो दो रख भी सेक सकते हैं। मैं यहाँ पे दोनों तरीके आपको बताया हुआ है। थोड़ा सा ऊपर से हम तेल लगा लेते हैं और इसे धीरे से अच्छे तरीके से हम पलट लेते हैं। देखिए दोनों ओर से अच्छे से सेकना होगा आपको। हमारे यहाँ तो बच्चे तो बहुत ही ज़िद करते हैं ऐसे मज़ेदार ट्रायंगल शेप में, स्क्वायर शेप में पराठे खाने का। तो मैं यहाँ पे लगातार उन्हें टिफ़िन में या फिर लंच बॉक्स में वगैरह उन्हें ऐसे ही बना कर देती हूँ और सारा टिफ़िन वो लोग खाली करके ही आते हैं, एक भी पराठा नहीं बचता है। मगर पहले ऐसा नहीं होता था, सारा टिफ़िन वैसे ही लाते थे, एक पराठा बचा कर एक ही खा के आते थे, सारा पराठा वैसे ही लाते थे। मगर इस तरह से उन्हें बना के देती हूँ तो सारा पराठा जो है रिकामा खाली करके आते हैं टिफ़िन वगैरह। आपके ज़्यादातर रोल कहते हैं हमारे फ्रेंड्स बनाते हैं, ऐसे ही बनाने के लिए कहते हैं आप ज़्यादा बनाओ, हमें ज़्यादा टिफ़िन में दो, हमारे फ्रेंड्स वगैरह खाते तो ऐसे खाते हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पे उन्हें हर रोज़ या हफ्ते में तीन से चार बार ऐसे ही बना के टिफ़िन में देती हूँ। तो देखिए मैं यहाँ पे दोनों भी दो दो रख कर भी आप इस इस तरीके से सेक सकते हैं। मैं यहाँ पे या फिर एक एक करके, एक एक करके सेकने से अच्छा है आप ऐसे जितना आपका तवा है उसमें जितना फिट होता है आप उतना पराठा रखा कर सेक सकते हैं, ताकि ये छोटे छोटे से पराठे हैं ज़्यादातर इसमें सेट हो जाते हैं। तो मैं यहाँ पे दो दो रख कर सेक रही हूँ, आप देख सकते हैं यहाँ पे दोनों ओर से फिर से हम यहाँ पे तेल लगा लेते हैं। देखिए इस तरह से हम तेल लगा लेते हैं। तेल लगाने के बाद हमारा थोड़ा सा इसे आपको क्रिस्पी या खस्ता चाहिए तो थोड़ी देर और सेक सकते हैं। बढ़िया तरीके के आपका खस्ता पराठा बन के रेडी हो जाता है। तो चले इसे हम निकाल देते हैं। आप इसे गर्मा गर्म ही खाने में मज़ा आता है। देखिए मैंने यहाँ पे लाल चटनी के साथ सर्व किया हुआ है, आप चाहे तो सॉस के साथ भी सर्व कर सकते हैं या दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, ताकि ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी आपको मिलते रहेंगे। कोई रेसिपी चाहिए तो वो भी हमें कमेंट करके बताना। इन तीनों में से कौन सा अच्छा लगा वो भी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कैसा बना कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। और आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।